मेरे प्यारे देश वाचियों, नमस्कार, मन की बात में एक बार फिर आप सब का स्वागत है, ऐसे तो मन की बात हर महिने के आखिरी रविवार को होता है, लेकिन इस बार एक सब्सा पहले ही हो रहा है, आप सब जानते ही हैं, अगले हपते मैं अमेरिका में रहूंगा, और व जाने से पहले आप से बात करनो, और इससे बढ़िया क्या होगा, जनता जनारदन का आशिरवात, आपकी प्रेणा, मेरी उर्जया भी बढ़ती रहेगी, साथियों, बहुत से लोग कहते हैं, कि प्रधान मंत्री के तोर पर, मैंने ये अच्छा काम किया, वो बड़ा काम कि मन की बात के कितने ही स्रोता, अपनी चिठियों में बहुत सारी प्रसंसा करते हैं, कोई कहता है ये किया, कोई कहता है वो किया, ये अच्छा किया, ये जादा अच्छा किया, ये बड़िया किया, लेकिन मैं जब भारत के सामान्य मानवी के प्रयास, उनकी महनत, उनकी इच च्छाशक्ति को देखता हूं, तो खूद अपने आप अभिभूत हो जाता हूं, बड़े से बड़ा लक्ष हो, कठिन से कठिन चुनोती हो, भारत के लोगों का सामुहिक बल, सामुहिक शक्ति, हर चुनोती का हल निकाल देता है, अभी हमने दो-तीन दिन पहले देखा, कि दे बड़ा साइकलोन आया, तेज चलनेवानी हवाएं, तेज बारीश, साइकलोन विपर जोई ने कठिना कुछ तहस नहस कर दिया, लेकिन कठिन कठिन लोगों ने जिस हिम्मत और तैयारी के साथ, इतने खतरनाक साइकलोन का मुकाबला किया, वो भी उतना ही अभूतूर्व ह दो दिन बाद ही कठ के लोग अपना नया वर्ष, यानि असाड़ी बीच भी मनाने जा रहे हैं, ये भी सहियोग है, कि अशाड़ी बीच कठ में वर्षा की सरूवात का प्रतिक मना जाता है, मैं इतने साल कठ आता जाता रहा हूँ, वहां के लोगों के सेवा करने का मुझे सवभागे भी मिला है और इसके लिए कच्च के लोगों का होसला और उनकी जिजी विशा के बारे में मैं अच्छी तरह जानता हूँ दो दसक पहले के विनासकारी भूकम के बाद जिस कच्च के बारे में कहां जाता था वो कभी उठ नहीं पाएगा आज बही जिला देश के तेजी से विक्सित होते जिलों में से एक है मुझे विश्वास है साइकलोन विपरजोय ने जो तबाही मचाई है उससे भी कच्च के लोग बहुत तेजी से उभर जाएंगे साथियों प्राकृतिक आपदाओं पर किसी का जोर नहीं होता लेकिन बीते वर्षों में भारत ने आपदा प्रभंधन की जो ताकत विक्सित की है वो आज एक उधान बन रही है प्राकृतिक आपदाओं से मुकाबला करने का एक बड़ा तरीका है प्रकृतिका सवरक्षन आजकल मौनसून के समय में तो इस दिशा में हमारी जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है इसलिए ही आदेश कैद रही जैसे अभ्यानों के जरिये सामोही प्रयास कर रहा है पिछले महिने मन की बात में ही हमने जल सवरक्षन से जूड़े स्टार्ट अप्स की चर्चा की थी इस बार भी मुझे चिठ्ठी लिक कर कई ऐसे लोगों के बारे में बताया गया है जो पानी की एक एक मुंद बचाने के लिए जी जान से लगे हैं ऐसे ही एक साती है यूपी के बान्दा जिले के तुलसराम यादव जी तुलसे राम यादो जी लुकतरा ग्राम पंचायत के प्रधान है आप भी जानते हैं कि बांदा और बुंदेल खंड शेतर में पानी को लेकर कितनी कठिनाईया रही है इस चनोती से पार पाने के लिए तुलसे राम जी ने गाउं के लोगों को साथ लेकर इलाके में 40 से जादा तालाब बनवाए हैं तुलसे राम जी ने अपनी मुहीम का आधार बनाया है खेत का पानी खेत में गाउं का पानी गाउं में आज उनकी महनत का ही नतीजा है कि उनके गाउं में भूजल स्तर सुधर रहा है ऐसे ही यूपी के हापूर जिले में लोगों ने मिलकर के एक विलुप्त नदी को पुनर्जी भी किया है यहां काफी समय पहले नीम नाम की एक नदी हुआ करती थी समय के साथ वो लुप्त हो गई लेकिन स्थानिय स्मृतियां और जन कथाओं में उसे हमेशा याद किया जाता रहा आखिरकर लोगों ने अपनी इस प्राकृतिक धरोहर को फिर से सज्यू करने की ठानी लोगों के सामुही प्रयास से अमनीम नदी फिर से जिवन्त होने लगी है नदी के उद्गम स्थलकों अमरुद सरोवर के तौर भी विक्सित किया जा रहा है साथियों ये नदी, नहर, सरोवर ये केवल जलसरोत ही नहीं होते हैं बलकि इन से जीवन के रंग और भावनाय भी जुड़ी होती हैं ऐसा ही एक द्रश्य भी कुछी दिन पहले महराष्ट में देखने को मिला ये इलाका जादातर सुखे की चपेट में रहता है पांच दसक के इंतजार के बाद यहां निलवंडे डेम की कैनाल का काम अब पुरा हो रहा है कुछ दिन पहले टेस्टिंग के दौरां कैनाल में पानी शोड़ा गया था इस दौरां जो तस्वीरें आई वो वाकई भावुक करने वाली थे गाउं के लोग ऐसे जुम रहे थे जैसे होली दिवाली का त्योहार हो साथियो जब प्रबंधन की बात हो रही है तो मैं आज चत्रपती सिवाजी महराज को भी याद करूँगा चत्रपती सिवाजी महराज की वीरता के साथ ही उनकी गवर्नेंस और उनके प्रबंध का उसल से भी बहुत कुछ सिखने को मिलता है विशेशकर जल प्रबंधन और नवसेना को लेकर चत्रपति सिवाजी महाराज ने जो कार्य किये वो आज भी भारतिय इतिहास का गवर बढ़ाते हैं उनके बनाए जलदूर्ग इतनी सताब्दियों बाद भी समंदर के बीच में आज भी शान से खड़े हैं इस महने की शुरुवात में ही चत्रपति सिवाजी महाराज के राजजा विशेक के 350 वर्ष पूरे हुए हैं इस अउसर को एक बड़े पर्व की रूप में मनाया जा रहा है इस दोरान महाराज के राएगर किले में इस से जुड़े भव्य कार्खमों का आयोजन किया गया मुझे आध है कई वर्ष पहले 2014 में मुझे राएगर जाने उस पवित्र भूमी को नमन करने का सौभाग्य मिला था यह हम सब का कर्टब है कि उस आउसर पर हम चत्रपति सिवाजी महाराज के प्रमंद कौशल को जाने उनसे सीखे इससे हमारे भीतर हमारी विरासत पर गर्व का बोध भी जगेगा और वविश के लिए कर्तबियों की प्रेणा भी मिलेगी मेरे प्यारे देश वाचियों आपने रामायन के उस नन्नी गिलहरी के बारे में जरूर सुना होगा जो राम सेतु बनाने में मदद करने के लिए आगे आई थी कहने का मतलब ये कि जब नियत साफ हो प्रेयासों में इमानदारी हो तो फिर कोई भी लक्ष कठिन नहीं रहता भारत भी आज इसी नेक नियत से एक बहुत बड़ी चुनावती का मुकाबला कर रहा है ये चुनावती है टीबी की जिसे छैरोग भी कहा जाता है भारत ने संकल्प किया है दोहजार पचीस तक टीबी मुक्त भारत बनाने का लक्ष बहुत बड़ा जरूर है एक समय था जब टीबी का पता चलने के बाद परिवार के लोग ही दूर हो जाते थे लेकिन ये आज का समय है जब टीबी के मरीच को परिवार का सदर से बना कर उनकी मदद की जा रही है इस अक्षय रोग को जड़ से समाप्त करने के लिए निक्षय मित्रों ने मोर्चा सभाल लिया है देश में बहुत बड़ी संख्या में विभिन्द सामाजिक समस्ताई निक्षय मित्र बनी है गाउं देहात में पंचायतों में हजारों लोगों ने खुद आगया कर टीबी मरीजों को गोद लिया है कितने ही बच्चे हैं जो टीबी मरीजों की मदद के लिए आगया आए हैं ये जन भागीदारी ही इस अभियान की सबसे बड़ी ताकत है इसी भागीदारी की वज़े से आज देश में दस लाग से ज़ादा टीबी मरीजों को गोड लिया जा चुका है और ये पुन्ने का काम किया है करीब करीब 85,000 निक्षय मित्रों ने मज़े खुशी है कि देश के कई सरपंचों ने गराम प्रधानों ने भी ये बिड़ा उठा लिया है कि वो अपने घाउं में टीबी को समाप्त करके ही रहेंगे नईनितार के एक गाउं के निक्षय मित्र स्रिमान दिकरसी मेवाडी जी ने टीबी के छे मरीजों को गोड लिया है ऐसे ही कि नोर की एक गराम पंचाइक के प्रधान निक्षय मित्र स्रिमान ज्ञानसी जी भी अपने ब्लॉक में टीबी मरीजों को हर जरूरी सहायता उपलब्त कराने में जुटे हैं भारत को टीबी मुक्त बनाने की मुहिम में हमारे बच्चे और युवास साधी भी पीछे नहीं है हिमाचल प्रदेश के उना की साथ साल की बेटी नलीनी सिंह का कमाल देखिए बिटिया नलीनी अपनी पॉकेट मनी से टीबी मरीजों की मदद कर रही है आप जानते हैं कि बच्चों को गुल्लक से कितना प्यार होता है लेकिन MP के कटनी जिले की 13 साल की मिराक्षी और पच्चिम मंगाल के डाइमन्ड हार्बर के 11 साल के बश्वर मुखर जी दोनों ही कुछ अलगी बच्चे हैं इन दोनों बच्चों ने अपने गुल्लक के पैसे भी टीबी मुक्त भारत के अभ्यान में लगा दिये हैं ये सभी उधारन भावकता से भरे होने के साथ ही बहुत प्रेरग भी हैं कम उम्र में बड़ी सोच रखने वाले इन सभी बच्चों की मैं रदय से प्रसंसा करता हूँ मेरे प्यारे देश वासियों हम भारत मासियों का स्वभाव होता है कि हम हमेशा नए विचारों के स्वागत के लिए तयार रहते हैं हम अपनी चीजों से प्रेम करते हैं और नई चीजों को आत्मसाद भी करते हैं इसी का एक उधान है जपान की तकनीक मियावा की अगर किसी जगह की मिटी उबजाव नहीं रही हो तो मियावा की तकनीक उस छेत्र को फिर से हरा भरा करने का बहुत अच्छा तरीका होती है मियावा की जंगल तेजी से फैलते हैं और दो तिन दसक में जैव विविद्वता का केंदर बन जाते हैं अब इसका प्रसार बहुत तेजी से भारत के भी अलग-अलग हिस्सों में हो रहा है हमारे हाँ केरला के एक टीचर स्रिमार राफी रामनाज जी ने इस तकनीक से एक इलाके की तस्वीरी बदल दी दरसल रामनाज जी अपने स्टूडेंट्स को प्रकृती और परियावरन के बारे में घैराई से समझाना चाहते थे इसके लिए उन्होंने एक हर्बल गार्डन ही बना डा उनका एक गार्डन अब एक बायो डारोसिटी जोन बन चुका है उनकी इस कामियावी ने उन्हें और भी प्रेणा दी इसके बाद राफी जी ने मियावा की तकनीक से एक मिनी फोरेस्ट यानि छोटा जंगल और इसे नाम दिया विद्यावनम अब इतना खुबस्वरत नाम तो एक सिक्षक ही रख सकता है विद्यावनम रामनाजी के इस विद्यावनम में छोटी सी जगह में 115 वेराइटी के 450 से अधीक पैड लगाए गए उनके स्टूडन्स भी इनके रखरखाव में उनका हाद बटाते हैं इस खुबस्वरत जगह को देखने के लिए आसपास के स्कूली बच्चे आमनागरीक काफी भीडू मरती हैं मियावाकी जंगलों को किसी भी जगह यहां तक की शहरों में भी आसानी से उगाया जा सकता है कुछ समय पहले ही मैंने गुजरात में केवडिया एकता नगर में मियावाकी फोरेश का उदगाटन किया था कच में भी 2001 के भूकंप में मारे गए लोगों की याद में मियावा की पद्धती से स्मृतिवन बनाया गया है कच जैसी जगह पर इसका सफन होना ये बताता है कि मुश्किल से मुश्किल प्राकृतिक परिवेश में भी ये तकनिक कितनी प्रभावी है इसी तरह अमबाजी और पावागड में भी मियावा की मेथड से पवधे लगाए गए हैं मुझे पता चला है कि लखनों के अलीगंज में भी एक मियावा की उद्ध्यान तयार किया जा रहा है पिछले चार साल में मुंबई और उसके आसपास के इलाकों में ऐसे साथ से ज़्यादा जंगलों पर काम किया गया है अब तो ये टेकनिक पूरी दुनिया में पसंद की जा रही है सिंगापूर, पैरिस, आस्ट्रेलिया, मलेसिया जैसे कितने ही देशों में इसका बड़े पैमाने पर उप्योग हो रहा है मैं देश वास्यों से खासकर शहरों में रहने वाले लोगों से आगर करूँगा कि वे मियावा की पत्दल्ती के बारे में जरूर जानने का प्रयास करें इसके जरिये आप अपनी धर्ती और प्रक्टिती को हरा भरा और स्वच बनाने में अमुल्ले योगदान दे सकते हैं मेरे प्यारे देश वास्यों आजकल हमारे देश में जम्मु कश्मीर की खूब चर्चा होती है कभी बढ़ते परियाटन के कारण तो कभी G20 के शांदार आयोजनों के कारण कुछ समय पहले मैंने मन की बात में आपको बताया था कि कैसे कश्मीर के नादुरू देश के भार भी पसंद किये जा रहे हैं अब जम्मु कश्मीर के बारा मुला जिले के लोगों ने एक कमाल कर दिखाया है बारा मुला में खेती वाड़ी तो काफी समय से होती है लेकिन यहां दूद की कमी रहती थी बारा मुला के लोगों ने इस चुनवती को एक आउसर के रुप में लिया यहां बड़ी संध्या में लोगों ने डेरी का काम शुरू किया इस काम में सबसे आगे यहां की महिलाया आई जैसे कि एक बहन है इश्रत नभी इसरत एक ग्रेजुएट है और इन्होंने मीर सिस्टर्स डेरी फार्म शुरू किया है उनके डेरी फार्म से हर दिन करीब एक सो पचास लिटर दूद की विक्री हो रही है ऐसे ही सोपोर के एक साती है वसीम अनायत वसीम के पास दो दर्जन से ज़्यादा पशु है और वो हर दिन दो सो लिटर से ज़्यादा दूद बेचते है एक और युआ आबिद हुसेन भी डेरी का काम कर रहे है इनका काम भी खूब आगे बढ़ रहा है ऐसे लोगों के महनत की वज़े से ही आज बारा मुला में हर रोज साड़े पांच लाख लिटर दूद उत्पादन हो रहा है पूरा बारा मुला एक नई स्वेत करांती की पहचान बन रहा है पिछले धाई तीन वर्सों में यहाँ पांच सो से ज़्यादा डेरी इंडिस्ट लगी है बारा मुला की डेरी इंडिस्ट्री इस बात की गवा है कि हमारे देश का हर हिस्सा कितनी संभावनाओं से भरा हुआ है किसी छेत्र के लोगों की सामुई की इच्छा सकती कोई भी लक्ष प्राप्त करके दिखा सकती है मेरे प्यारे देश स्वासियों इसी महने खेल जगत से भारत के लिए कई बड़ी खुश कबरी आई है भारत की टीम ने पहली बार विमेंस जूनियर एशिया कब जीत कर तेरंगे की शान बढ़ाई है इसी महिने हमारी men's hockey team ने भी junior Asia Cup जीता है इसके साथ ही हम इस tournament के इतिहास में सबसे अधीक जीत दर्जे करना वाले team भी बन गए है junior shooting world cup उसमें भी हमारी junior team ने भी कवाल कर दिया भारतिय टीम ने इस tournament में पहला स्थान हासिल किया है इस tournament में कुल जितने gold medals थे उसमें से 20% अखेले भारत देखाते माये है इसी जून में Asian under 20 athletic championship भी हुई इसमें भारत पदक तारिका में 45 देशों में top 3 में रहा साथियों पहले एक समय होता था जब हमें अंतराष्ट्री आवेजनों के बारे में पता तो चलता था लेकिन उन में अक्सर भारत का कहीं कोई नाम नहीं होता था जगनाज मैं केवल पिछले कुछ सफता के सफलताओं का जिक्र कर रहा हूँ तो भी लिस्ट इतनी लंबी हो जाती है यही हमारे युवाओं की असली ताकत है ऐसे कितने ही खेल और पतियोगीता है जहां आज भारत पहली बार अपनी मौजूदगी दर्ज करवा रहा है जैसे कि लौंज जंप में स्रीशंकर मुरली ने पैरिस डाइमन लीग जैसे प्रतिश्टित आहुजन में देश को ब्राउन दिलाया है यह इस प्रतियोगीता में भारत का पहला मेडल है ऐसे ही एक सभलता हमारी अंडर सेवेंटी वुमेन रेस्लिंग टीम ने करविस्थान में भी दर्ज की है मैं देश के इन सभी अटलेट्स उनके पैरेंट्स और कोचीश सबको उनके प्रयासों के लिए बहुत-बदाई देता हूँ साथियों इंटरनेशनल आयोजनों में देश की सभलता के पीछे राष्ट्रियस तर पर हमारे खिलाडियों की कड़ी मैनत होती है आध देश के अलग-लग राज्यों में एक नए उत्सा के साथ खेलों के आयोजन होते हैं इन से खुलाडियों को खेलने, जीतने और हार से सिखने का मौका मिलता है। जैसे अभी उत्तरपदेश में खेलो इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन हुआ। इसमें युवाओं में खुब उत्सा और जोस्त देखने को मिला। इन खेलों में हमारी युवाओं ने ज जैन उनिवर्सिटी मेडल टैली में पहले स्तीन सानों पर रही हैं। साथियों ऐसे टूर्णामेंट्स का एक बड़ा पहलू यह भी होता है कि इन से युवाओं खेलाडियों की कई इंस्पारिंग स्टोरिज भी सामने आती हैं। खेलों इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स में रोविंग स्पर्धा में असम की कॉटन उनिवर्सिटी के अन्यतम राजकुमार ऐसे पहले दिव्यां खेलाडियों बने जिनों ने इसमें हिस्सा लिया। बरकत्तुला उनिवर्सिटी की नीधी पवईया घुटने में गंभीर चोट के भावजूत शौट पूट में गोल्ड मेडल जीतने में काम्यार रही। सावित रिबाई फूले पूने उनिवर्सिटी के सुभम भंडारे को एंकल इंजरी के चलते। पिछले साल बैंगलूरू में निराशा हाट लगी थी लेकिन इस बार वे स्टैपल चेस के गोल्ड मेडलिस्ट बने हैं। बर्दवान उनिवर्सिटी की सरस्विती कुंडू अपनी कबड़ी टीम की कैप्टेन है। वे कई मुश्किलों को पार कर यहां तक पहुची है। बहतरीन प्रदर्शन करने वाले बहुत सारे अटलेट्स को टॉप स्किम से भी बहुत मदद मिल रही है। हमारे खिलाडी जितना खिलेंगे, उतना ही खिलेंगे। मेरे प्यारे देशवासियों, 21 जून भी अब आही गई हैं, इस बार भी विश्व के कोने कोने में लोग अंतरराष्टिय योग दिवस का उत्सुकता से इंतजार कर रहे हैं। इस वर्ष योग दिवस की थीम है, योगा फर वसुध है कुटम कम, यानि एक विश्व, एक परिवार के रूप में सब के कल्यान के लिए योग, यह योग की उस भावना को व्यक्त करता है, जो सब को जोडने वाली और साथ लेकर चलने वाली हैं। हर बार की तरह इस भार भी देश के कौने कौने में योग से जुड़े कारकम आयोजित किये जाएंगे। साथियों, इस भार मुझे नियुवर्क के सयुक्त राष्ट मुक्षाले, यूएन में होने वाले योग दिवस कारकम में शामिल होने का आउसर मिलेगा। मैं देख रहा हूँ कि सोशल मिडिया पर भी योग दिवस को लेकर गजब का उत्सा दिख रहा है। साथियों, मेरा आप सभी से आगर हैं कि आप योग को अपने जीवन में जरूर अपनाएं, इसे अपनी दिनचरिया का हिस्सा बनाएं। अगर अब भी आप योग से नहीं जुड़े हैं, तो आने वाली 21 जून इस संकल्प के लिए बहुत बहतरीन मुका है, योग में तो बैसे भी ज़्यादा ताम जाम की जरूरती नहीं होती है, देखिए जब आप योग से जुड़ेंगे, तो आपके जीवन में कितना परिवर्तनाएगा, मेरे प्यारे देश्वासियों, परसों यानि 20 जून को अइतिहासिक रथियात्रा का दिन है, रथियात्रा की पूरी दुनिया में एक विशिष्ट पहचान है, देश के अलग लग राज्यों में बहुत दुमदाम से भगवान जगनात के रथियात्रा निकाली जाती है, और इसा के पूरी में होने वाली रथियात्रा तो अपने आप में अद्भूत होती है, जब मैं गुजरात में था, तो मुझे अमदाबाद में होने वाली विशार्थ रथियात्रा में शामिल होने का आउसर मिलता था, इन रथियात्राओं में जिस तरह देश भर के हर समाज, हर वर्क के लोग उमरते हैं, वो अपने आप में बहुत अनुकर्णी है, ये आस्ता के साथ ही एक भारत, थ्रेष्ट भारत का भी प्रतिविम होती है, इस पावन पुनित अवसर पर आप सभी को मेरी वर से बहुत-बहुत शुब कामना है, मेरी कामना है, भगवान जगनात, सभी देश स्वास्यों को अच्छे स्वास्त और सुक्ष सम्रुद्धी का आशिर्वात प्रधान करें, साथियों, भारतिय परंपरा और संस्कृति से जुड़े उत्सव की चर्चा करते हुए, मैं देश के राजभवनों में हुए दिल्चस्प आयोजनों का भी जरूर उल्लिक करूँगा, अब देश में राजभवनों की पहचान सामाजिक और विकास कारियों से होने लगी है, आज हमारे राजभवन, टीबी मुक्त भारत अभ्यान के प्राकूरतिक खेती से जुड़े अभ्यान के धजवाहक बन रहे हैं, बीते समय में गुजरात हो, गोवा हो, तिलंगरा हो, महराष्ट हो, सिक्किम हो, इनके स्थापना दिवस को, अलग-अलग राजभवनों ने, जिस उत्सां के साथ सेलिबरेट किया, वो अपने आप में एक मिशाल है, ये एक बहतरीन पहल है, जो एक भारत, स्रेश्ट भारत की भावना को ससक्त बनाती है, साथियों, भारत लोगतंतर की जननी है, मदरब डेमोक्रेसी है, हम अपने लोगतंतरिक आदर्शों को सर्वोपरी मानते हैं, अपने संविधान को सर्वोपरी मानते हैं, इसलिए हम 25 जुन को भी कभी भूला नहीं सकते, यव वही दिन है, जब हमारे देश पर एमर्जन्सी थोपी गई थी, ये भारत के इतिहास का काला दौर था, लाखों लोगों ने एमर्जन्सी का पूरी ताकत से विरोत किया था, लोग तंत्र के समर्थकों पर उस दोरान इतना अत्याचार किया गया, इतनी यातनाएं दी गई, कि आज भी मन से हर उड़ता है, इन अत्याचारों पर, पुलीस और प्रशासंद वाला दी गई सजाओं पर, बहुत सी पुस्तके लिखी गई है, मुझे भी संगर्स में किताब लिखने का उस समय मौका मिला था, कुछ दिनों पहले ही, एमर्जन्सी पर लिखी एक और किताब मेरे सामने आई, जिसका सिर्षक है, टॉर्चर और पॉलिटिकल प्रिजनर्स इन इंडिया, एमर्जन्सी के दोरान, छपी इस पुस्तक में वर्णन किया गया है, कि क ऐसे उस समय के सरकार, लोग तंत्र के रखवालों से कुरूर तम ब्यवार कर रही थी, इस किताब में धेर सारी केस्टरीज हैं, बहुत सारी चित्र हैं, मैं चाहूंगा कि आज जब हम आज़ादी का अमरित महुत्सों मना रहे हैं, तो देश की आज़ादी को खत्रे में ड देवलोकन करें, इससे आज की युवापीधी को लोग कंत्र के माइने और उसकी एहमियत समझने में और ज़्यादा आसानी होगी, मेरे पैरे देशवासियों, मन की बात रंग बिरंग के मोतियों से सजी एक सुन्दर माला है, जिसका हर मोती अपने आप में अनूठा और अ आमोहिक्ता की भावना के साथ साथ समाज के प्रती करतवे भाव और सेवा भाव से भरता है, यहां उन विशों पर खुल कर चर्चा होती है, जिन के बारे में हमें आम तोर पर कम ही पढ़ने सुन्ने को मिलता है, हम अकसर देखते हैं कि मन की बात में किसी विशे का जिक्र ह कैसे अनेकियों देश वाष्यों को नई प्रेडा मिली, हाली है मैं मुझे देश की प्रसित्य भारतिय सास्त्रिय नुत्यांगना आनंदा शंकर जैन का एक पत्र मिला, अपने पत्र में उन्होंने मन की बात के उस एपिशोर के बारे में लिखा है, जिसमें हमने स्टोरी ट के बारे में चर्चा की थी, उस कारकम में हमने इस फिल्ड से जुड़े लोगों की प्रतिभा को अकरनालिश किया था, मन की बात के उस कारकम से प्रेडित होकर आनंदा संकर जैन्त ने कुट्टी कहानी तयार की है, यह बच्चों के लिए अलग-लग भाशाओं की कहानियों का एक बहतरिंच संग्रव है, यह प्रेयास इसलिए भी बहुत अच्चा है, क्योंकि इससे हमारे बच्चों का अपनी संस्कृति से लगाव और गहरा होता है, उन्होंने इन कहानियों के कुछ इंट्रेस्टिंग वीडियो अपने यूटूब चैनल पर भी अप्लोड किये मैंने आनंदा संकर जैन के इस प्रेयास की विशेश तोर पर इसलिए चर्चा की, क्योंकि यह देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा कि कैसे देश वासियों के अच्छे काम दूसरों को भी प्रेरित कर रहे हैं, इससे सिकर वे भी अपने हुनर से देश और समाज के लिए क कुछ बहतर करने की कोशिस करते हैं, यही तो हम भारत वासियों का वो कलेक्टिव पावर है, जो देश की प्रक्रिती में नई शक्ती भर रही है, मेरे प्यारे देश वासियों, इस बार मन की बात में मेरे साथ इतना ही, अगली बार नए विशेओं के साथ, अब से फिर मु रखिए, संतुलित खाईए, और स्वस्त रहिए, हाँ, योगा जुरूर कीजिए, अब कई स्कुलों में गर्मी की छुटियां भी खत्म होने को है, मैं बच्चों से भी कहूंगा कि होमवर्क लास दिन के लिए पैंडिंग ना रखे, काम खत्म करिए और निश्चिंत रहि बहुत बहुत धन्यवाद